सेलो दोस्तों हमारा एक स्टूडेंट है और मिलवाते हैं उससे, मॉर्निंग वॉक पर डेली आता है, सीलू नाम है उसका, करते हैं कुछ बातें। आइए भाई सीलू, क्या बात है, आज अचानक से कॉम्बिनेशन बन गया, बढ़िया। आओ भाई बैठो। दोस्तों ये हैं हमारे आ, बड़े ही प्रिय हमारे स्टूडेंट और सेना के जवान, ठीक है ना, मिस्टर सीलू। आज मॉर्निंग वॉक पे आए थे तो अचानक मिली, अभी हमसे बातें करते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मॉर्निंग वॉक पे आए हुए हैं और मॉर्निंग वॉक पे जो है योगा करते हुए, मेडिटेशन करते हुए अचानक से हमारा एक पुराना प्रिय छात्र, ठीक है ना, और बड़ा बढ़िया लंबा चौड़ा बढ़िया सा स्टूडेंट मिला है, तो आपसे रूबरू कराते हैं, ठीक है। तो भाई ये हैं हमारे प्रिय छात्र, ठीक है ना। और भाई शीलू क्या हाल चाल है?
बढ़िया सर।
क्या बात है, क्या बात। दोस्तों ये है हमारे शीलू, हमारा बहुत ही प्यारा छात्र। और शीलू जरा बताओ अपने बारे में, आ, हमारे दर्शकों को बताइए कि भाई कहाँ पे हैं आजकल। तो हाँ हाँ,
दोस्तों मेरा नाम shilendra कुमार है और मैंने भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल ज्वाइन किया था हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन के रूप में, और आज मुझे लगभग 10 साल कंप्लीट होने के बाद 11वां साल रनिंग में है।
ओके, हाँ, हाँ,
और अभी मैं लेह laddakh में पोस्टेड हूँ।
हाँ, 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 हाँ,
और वहाँ का मतलब बर्फीला इलाका, मैदानी इलाका जो भी है काफ़ी अच्छा है और देखने में भी अच्छा लगता है।
अच्छा,
जैसे कि आपने थ्री इडियट्स मूवी देखी होगी, उसमें जो झील दिखाई है लास्ट में आमिर खान और जो करिश्मा कपूर मिलते हैं, तो वहाँ भी मतलब वहाँ भी घूमने का काफ़ी अच्छा है और काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो घूमने लायक हैं।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल, अच्छा। तो भाई बहुत अच्छा, देखो भाई आप, मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ क्योंकि जो हम लोग जो चीज़ों को हम जीके वगैरह में पढ़ते हैं कि साहब वो ऐसे झील है, वो आपने थ्री इडियट की बात करी है, तो ये भैया वहीं पर पोस्टेड है। तो सबसे पहले तो जो है सेना के जवान को हटली जय हिंद। भाई सीलू विश्वास मानो, जब बच्चे जब कामयाबी को प्राप्त करते हैं ना, तो सबसे ज़्यादा खुशी एक टीचर को ही होती है, क्योंकि टीचर के बारे में कहा जाता है, our teacher became very happy when he saw his disciple earning name fame power and money. माने अगर मैं बात हिंदी की करूं कि जब कोई अध्यापक अपने किसी शिष्य को नाम, फेम, प्रसिद्धि, रुपया, पैसा कमाता हुआ जब वो देखता है ना, तो सबसे ज़्यादा खुशी होती है। इसीलिए विश्वास मानिए, आज अचानक से बच्चों बस ये भी मॉर्निंग वॉक पे आए हुए थे, मैं भी मॉर्निंग वॉक पे आया हुआ था, तो जो है जब मिले ना तो बहुत खुशी हुई। तो शीलू ओवरऑल ये बताइए कि जीवन के बारे में क्या दृष्टिकोण है आपका, मतलब जब आ, अच्छा पहले ये बताइए कि सिलेक्शन से पहले की तस्वीर क्या थी आपकी और सिलेक्शन के बाद की तस्वीर क्या है? सिलेक्शन से पहले आप क्या महसूस करते थे?
सिलेक्शन से पहले तो आपको पता ही है सर, हर कैंडिडेट की वही कंडीशन रहती है, नॉर्मल हर चीज़ से जूझना, परेशान रहना।
हम्म,
और सिलेक्शन के बाद जब पैसा हाथ में आ जाता है तो सारी सुविधाएं एक तरीके से मिल ही जाती हैं।
सही बात, सही बात, सही
और सुविधाओं के साथ साथ अपनी जैसे लाइफ स्टाइल जैसे रखना चाहो वैसे रख सकते हो, तो वो भी रहता है।
हम्म, बिल्कुल सही बात है। नहीं भाई शीलू बहुत अच्छा लगता है। अच्छा दोस्तों विश्वास मानिए कि जब भी जो मतलब जो बच्चे होते हैं, जब वो मेहनत करते हैं, पहले ग्रामीण क्षेत्र में होते हैं, और सबसे बड़ी बात है कि सुबह एक्सरसाइज, रनिंग और पढ़ाई। इस भैया, इस ये भैया सबसे बड़ी बात है, इस भैया को मैंने अंग्रेजी पढ़ाई थी शुरुआत में, मैं टीचर इंग्लिश पढ़ाता था कंपटीशन वाली, और ये भैया ने बहुत इंटेलिजेंट, बहुत मेहनत भैया ने करी अंग्रेजी वगैरह, और कम्युनिकेशन ITBP का भी बताया कि भैया पोस्टेड है। भाई बहुत अच्छा लगता है। देखो भाई शीलो, विश्वास मानिए मुझे जब भी आपसे बात होती है, जब भी आपसे वीडियो कॉल वगैरह होती है तो अंदर से लगता है कि आर्थिक सशक्त भारत में, सुरक्षित भारत में मेरी भी भूमिका है, हमारे बाल गोपालों की भूमिका है। बहुत अच्छा लगता है। तो शीलू, सबसे बड़ी बात यही है कि आप जैसे और भी भाई लोग जब सिस्टम में जब जाते हैं, जब वो एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं तो विश्वास मानिए हमारे हाथ कई सारे बड़े लंबे हो जाते हैं। तो शीलू, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करते हुए। तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम हैं मिस्टर shilendra यादव के साथ में एक बड़ा ही प्रिय छात्र जो सीधे तौर पे ITBP में जो है एक जवान की भूमिका में है। तो शीलू, और बताओ अपने बारे में कि तो ड्यूटी में कैसा महसूस करते हैं ड्यूटी के दौरान?
ड्यूटी के दौरान सर मतलब वही समाज सेवा वाली भावना रहती है दिमाग के अंदर, सॉरी देश सेवा वाली, समाज सेवा तो अलग चीज़ है, देश सेवा वाली भावना रहती है।
अच्छा। हाँ हाँ। हम्म।
सुबह उठना वही दैनिक प्रक्रिया जैसे पीटी में जाना और उसके बाद अपना मतलब जो दैनिक प्रोग्राम बना हुआ है उसी के अकॉर्डिंग सारे काम करना, तो वही रहता है।
हाँ। जी। अच्छा, तो पीटी की अगर हम बात करें तो पीटी में कितना समय देना पड़ता है? मतलब फिजिकल ट्रेनिंग होती है पूरी, कितना समय लग जाता है उसमें?
उसमें लगभग हर यूनिट का अपना एक अलग अलग सिस्टम होता है, कोई साठ मिनट का टाइम रखता है, कोई पैंतालीस मिनट का रखता है, और कई कई हमारे कमांडर मतलब जवानों को फिट रखने के लिए एट्टी मिनट्स का भी टाइम रखते हैं।
अच्छा। जी। हम्म। ओके।
वो जवान की कंडीशन के ऊपर निर्भर करता है कि जवान कितनी एक्सरसाइज कर सकता है, कितना झेल सकता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, एक बात तो देखो, वो बात है ना बच्चों, देखो मैं ठहरा टीचर, तो बात को बड़ा पकड़ने वाली आदत है। इस भैया के मुंह से देश सेवा के साथ साथ समाज सेवा वाली बात भी निकली है, तो ये तय मान के चलिए कि समाज सेवा का कुछ ना कुछ तो कनेक्शन है। तो मैं जानना चाह रहा हूँ बेटा, ये बताओ, समाज सेवा जो तुमने बोला है ना, ये समाज सेवा, मेरा अपना अनुभव ये कहता है कि समाज सेवा से कुछ कनेक्शन है, तो समाज सेवा कैसे, समाज सेवा जो आप करते हैं?
समाज सेवा के बारे में बताऊं दोस्तों, उसमें क्या है कि मैं अपने govind sir से ही प्रेरित हूँ। इन्होंने जब Youtube Channel बनाया था तो मुझे भी लगा कि ऐसा कुछ करना चाहिए, तो मैंने भी अपना एक Youtube Channel बनाया हुआ है CAPF Tech and Updates के नाम से, जो उस पर मेरी एक वीडियो वायरल हो रही है एनपीएस की, जो 2024 में 2004 से पेंशन ख़त्म हुई थी और उसके बाद एनपीएस लाया गया था, तो मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाई थी और वो काफ़ी अच्छी वीडियो चल रही है मेरी और काफ़ी पॉपुलर लोगों ने पसंद भी किया है।
जी। क्या बात। अरे वाह। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा। जी। अच्छा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो ऐसे मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, फोर्स से संबंधित जानकारियाँ देता रहता हूँ कि मतलब कोई वैकेंसी आती है या फिजिकल से रिलेटेड क्वालिफिकेशन है या फिर मतलब कोई अलग ही एक्टिविटी जो भी होती है तो उसके बारे में भी बताता रहता हूँ मैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो आपने फाइनली बताया है कि CAPF Tech and Update। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, भैया का बहुत ही अच्छा Youtube Channel है CAPF Tech and Update। बात अगर इस चैनल की करें तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं CAPF Tech and Update। तो प्यारे से दोस्तों, अगर आपको Army के बारे में, सेना के बारे में, और ढेर सारे बच्चे हमारे अग्निवीर, मुझे पता है इस चैनल को अग्निवीर वाले बहुत सारे बच्चे देख रहे हैं, तो इस भैया की जो मैंने चैनल बताया है आप उसको ज़रूर विजिट करिएगा। आपको सेना के बारे में, सेना का जो रूटीन है, ठीक है ना, फिजिकल ट्रेनिंग से लेकर के और जो है एनपीएस के बारे में भैया निश्चित रूप से बात करी, मैंने वो वीडियो देखी है और वो वीडियो देखी है बेटा मैंने, बहुत ही हाई प्रोफाइल्स लोगों ने उसको पसंद किया, उस पर कमेंट भी करे हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा दोस्तों, आपको वो वीडियो देखना है। तो ओवरऑल सीलू विश्वास मानिए कि कई बार मतलब जैसे बहुत से लोग बच्चे बोलते हैं, अगर वो मेरे बारे में बोलते हैं कि सर आप ऐसा है, इतना एनर्जेटिक कैसे रहते हैं, सुबह उठते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेज होती हैं। आप सीलू बेटा विश्वास मानिए कि मेरी ऊर्जा का जो वजह है ना, वो आप जैसे सेना के जवान हैं जो किसी समय मैंने पढ़ाया, आपने अपनी काबिलियत से अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया। और सबसे बड़ी बात दोस्तों पता है क्या होती है, जब वो वर्दी होती है ना Army वाली, जिसको लिखा होता है ITBP, ठीक है ना, इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस, बच्चों विश्वास मानिए वो जो वर्दी होती है ना, वो मेरी ऊर्जा का सबसे बड़ा कारण होता है कि वो देखो मेरा एक दोस्त, मेरा एक दोस्त, मेरा एक भाई, मेरा एक स्टूडेंट वहाँ पर अपनी सेवाएं दे रहा है। विश्वास मानो सीलू मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो भाई देखो सीलू एक बात तो है, जीवन में मैंने एक बात देखी है कि कामयाबी हर किसी के हिस्से में नहीं आती है, कामयाबी उसी के हिस्से में आती है जिसको भूख लगी होती है, किसकी? कामयाबी की। तो मैं बात अगर सीलू की बात करूँ तो इसके दिल में कहीं ना कहीं वो। अच्छा सीलू एक बात बताओ, जब आप स्टूडेंट लाइफ में थे, जब आप कोचिंग पढ़ने आते थे, तो उस समय की जो मना स्थिति है कैसी होती थी आपकी? मतलब यूँ कहें कि कामयाबी आपको मिलेगी कि नहीं मिलेगी, आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
नहीं सर, कामयाबी के बारे में बता दूं मैं कि मतलब मुझे उम्मीद थी कि हाँ होगा, लेकिन जहाँ लोगों का मनोबल टूट जाता है, सफलता वहीं से स्टार्ट होती है। अब वो लोग बाग क्या होता है कि एक दो भर्ती देखी या चार छः भर्ती देखी, फिर बाद में उम्मीद छोड़ देते हैं कि नहीं होगा।
सही है। हाँ।
ऐसा नहीं है, जहाँ आप उम्मीद छोड़ेंगे शुरुआत की पहली सीढ़ी वहीं है और वहीं से स्टार्ट होता है।
हम्म, हम्म।
तो कोशिश करें और हिम्मत ना हारें। और एक ताज्जुब वाली बात भी बताऊँ मैं आपको कि मैं govind sir से मतलब इंग्लिश पढ़ता था और इनके साथ रे कैरियर क्लासेज में मैथ पढ़ाता भी था।
जी। <laughs> अच्छा सीलू बेटा, अपनी परिचर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मेरा आपसे जानना यह है, चूँकि आप देखिए आप ITBP में हैं, आप फोर्स में हैं, आपने अभी बताया कि आपका जो पीटी होता है सुबह मॉर्निंग में रहता है। हमारे बहुत सारे दर्शक हैं, ठीक है, हमारे बहुत सारे स्टूडेंट हैं, उनकी उम्र जो है ना पंद्रह साल, बीस साल, बाईस साल के हैं। तो उनके बारे में जब मैं देखता हूँ तो उनकी जो बॉडी पर्सनालिटी है वो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सारे Army की तैयारी कर रहे हैं, वो नॉर्मल तैयारी करते हैं। आप थोड़ा इनको बच्चों के लिए मैसेज कुछ ऐसा देना चाहेंगे कि वो फिजिकली फिट कैसे रहें, खान पान की कोई परहेज़ की अगर बात है या सुबह मॉर्निंग में, आप थोड़ा सा बताइए, अपने अनुभव शेयर करिए कि जो आप, आपको ऐसा लगता है कि आपकी बॉडी इस प्रकार से फिट होती है। क्योंकि बात अगर फोर्स की करें बच्चों, फोर्स में फर्स्ट एंड लास्ट बॉडी की बात करते हैं। हालांकि वैसे एक बात कहूँ, a healthy mind resides in a healthy body, आज स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। तो इसके लिए बिल्कुल तय है कि हमें बॉडी तो अपनी देखो स्ट्रांग बनानी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। मैं ही नहीं वो बोलता चला जाऊंगा, सीलू से जानने की कोशिश करते हैं। सीलू ज़रा बताओ कि कैसे जो आज की युवा हैं ये कैसे अपने बॉडी को स्ट्रांग बनाएं?
नहीं सर, युवाओं की बात की जाए तो आजकल ऑयली फैटी चीज़ जैसे कि चाउमीन, बर्गर लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और ये सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदायक है।
जी।
हमारे फोर्स में ये चीज़ बिल्कुल डाइट में शामिल नहीं की जाती।
हाँ।
हमारे यहाँ वही चीज़ें शामिल की जाती हैं जैसे हेल्थी है, जो कि आज के टाइम में लोग बाग दाल खाना पसंद नहीं करते।
हाँ। ओहो।
हमारे यहाँ वो रूटीन वर्क में है पर डे, सब्जियाँ भी हैं ऐसा नहीं है, लेकिन दाल में विटामिन्स, प्रोटीन्स हर चीज़ होती है।
जी। बिल्कुल सही बात। जी।
तो मतलब ऑयली चीज़ बंद करें।
हाँ।
दूसरा अपना दिनचर्या बनाएं।
जी।
वो दिनचर्या में जैसे सुबह दौड़ना, एक्सरसाइज करना, खाने का एक टाइम बना, ये नहीं है कि जब भी मन किया खाना शुरू कर दिया, एक फ़िक्स टाइम होना चाहिए।
जी।
और अपना एक रूटीन बनाए, जैसे चार्ट टाइप का पढ़ाई के लिए चार्ट प्रिपेयर कर लेते हैं कि इस टाइम में मुझे ये पढ़ना है, इस टाइम में ये पढ़ना है, उसी हिसाब से अपने फिजिकल का भी चार्ट प्रिपेयर करें।
बिल्कुल। हम्म।
चाहे आप चालीस मिनट करें या बीस मिनट करें, लेकिन एक्सरसाइज पर डे करें, जिससे कि क्या है, एक्सरसाइज कर मॉर्निंग में एक्सरसाइज करने से आपका शरीर भी हेल्थी रहता है और दिमाग भी स्वस्थ रहता है।
हाँ।
और स्वस्थ दिमाग रहेगा तो हर चीज़ में इंटरेस्ट रहेगा आपका, पढ़ाई में मतलब और भी एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ है उनमें भी आपका मतलब अच्छा ही रहेगा।
हाँ, बिल्कुल सही बात है। मैंने ये बात देखा है कि कई बार जो है ना बच्चों, सीधी सी बात तो ये कि खान पान का बॉडी पे सीधा इफेक्ट पड़ता है। भैया ने बहुत अच्छी बात बताई कि चाउमीन, पिज्ज़ा, बर्गर जो भी फास्ट फूड जिसको कहते हैं, ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं दोस्तों इनको अवॉइड करना पड़ेगा। और वैसे भी जब मैं आपसे कहता हूँ कि बच्चों आप कितना घंटे पढ़ते हैं, तो आप लोग कहते हैं सर हम दो घंटे पढ़ते हैं, तीन घंटे पढ़ते हैं। देखो भैया सीधी सी बात है, प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड ये कि दिमागी काम होता है, ठीक है ना। और जब दिमागी काम की बात करेंगे तो भैया हमें एनर्जी का लेवल मेंटेन करना ही करना पड़ेगा। आप सोचिए, आप सोचिए सिविल सर्विस की तैयारी करने वाले बच्चे दस से बारह पंद्रह घंटे पढ़ते हैं, सोचो कैसे पढ़ते होंगे। अगर ये सब चीज़ें नहीं करेंगे तो कैसे वो सिलेबस को कवर कर पाएंगे। तो उसके लिए अच्छा खाना खाया जाता है। अच्छे खाने का मतलब ये नहीं है कि आप जो है उसमें घी डाल के खा रहे हैं या कुछ भी है। अच्छे खाने से तात्पर्य इस बात का है वो दाल रोटी सूखी रोटी भी हो चलेगा, लेकिन वो स्वस्थ सा-, सादगी भरा खाना होना चाहिए। तड़क भड़क खाना खाओगे तो बच्चों बॉडी मेंटेन नहीं होगी, आलस ज़्यादा आएगा और दो तीन घंटे बाद जब आप सो जाएंगे तो सोचने वाली बात है, आपने जो वादे करके रखे हैं, आपने अपनी माँ से जो प्रॉमिस किया हुआ है कि मैं कामयाब होकर के दिखाऊंगा, दोस्तों कैसे कामयाब आप हो पाएंगे। इसलिए ज़रूरी यह है कि जो है स्वस्थ रहेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा काम कर पाएंगे अपने घर का, और जब घर का काम करेंगे तो अंदर से, अ, मन की फीलिंग जो अंदर से आएंगी बहुत अच्छी आएंगी और आप सिस्टम के अंग बन पाएंगे, ठीक है ना। दोस्तों एक बात कहूँ, आप लोगों को अंदाज़ा नहीं है, आप लोगों को अंदाज़ा नहीं है, आप ठीक है ना, आज ये भैया मेरे बगल में बैठा हुआ है, आज ये सेना का जवान है, ठीक है ना। विश्वास मानो अगर कोई मेरी छाती पे हाथ रख के कोई ये पूछे ना सर कैसा महसूस कर रहे हो, दोस्तों मैं सातवें आसमान पर इस समय ये भैया अपनी कामयाबी से इसने सिस्टम को, सिस्टम का अंग बना है। मुझे बड़ी खुशी है कि ये भैया जो है देश की सेवा में समर्पित है और मुझे सच्ची खुशी मिल रही है। विश्वास मानिए, वैसे तो कहा जाता है कि जब बच्चे तरक्की करते हैं तो माँ बाप जो होते हैं ना सबसे ज़्यादा खुशी मिलती है, पर विश्वास मानिए माँ बाप के जस्ट बाद अगर कोई बात लागू होती है तो वह टीचर पे लागू होती है। आज बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही है।
तो प्यारे दोस्तों, इस प्रकार से आप जो है सीलू से मिले हैं और अपने अनुभव सीलू ने शेयर करे हैं। तो विश्वास मानिए एक प्रयास किया है कि एक सफल शख्सियत से आपसे मिलवाऊं। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और सीलू से भी जान लेते हैं कोई मैसेज अगर सीलू देना चाहे आप लोगों के लिए। तो सीलू ज़रा बताएं फाइनली, कोई हमारे जो दर्शक हैं, जो हमारी बेटियां हैं, और पता है सीलू एक बात और बता दूं, हमारी बहुत सारी बेटियां हैं वो सेना की जवान, मतलब वो बड़ा मेहनत कर रही हैं, फिजिकली बड़ी बहुत तैयारी अच्छी कर रही हैं। तो मैं तो बड़ा शॉक्ड हूँ कि हम ऐसे आ, ऐसे भारत में हम लोग आ चुके हैं जहाँ बेटियाँ, जहाँ कहना चाहिए कि बेटियों वाली बात फौज से जुड़ती ही नहीं थी, और काफ़ी लंबा समय हो गया, ढेर सारी हमारी बेटियाँ इस चैनल को विजिट करती हैं, वो सब्सक्राइब्ड हैं, हमारी रेगुलर लाइव क्लास लेती हैं रात को जब नौ बजे, सीलू बता दूँ, Utkarsh vision YouTube channel पर रात को जब नौ बजे लाइव आता हूँ ना, तो ढेर सारे बच्चे ऑल ओवर इंडिया से जुड़ते हैं।
वो तो सर मैं भी कभी कभी फ्री होता हूँ तो ज्वाइन करता हूँ।
आ, ये ये भैया भी ज्वाइन करता है, नीचे कमेंट करता है, बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर देता है। सबसे बड़ी बात सीलू को मुझे अच्छी ये लगती है, सीलू की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि सीलू अभी भी कोशिश कर रहा है, अभी भी कोशिश कर रहा है। कोशिश का मतलब है इसको कहना चाहिए अपडेट होने वाली बात है, ठीक है ना। तो अभी भी अपडेट है, बहुत सारे मेरे प्रश्नों का उत्तर देता है। तो एनीवे दोस्तों, इस प्रकार से वीडियो समाप्ति की ओर है। और सीलू ज़रा आप बताएं थोड़ा सा, कोई अगर मैसेज आप अगर देना चाहें और हमारे दर्शकों को तो ज़रूर दीजिए।
जो मेरे छोटे बड़े भाई बहन फोर्स की तैयारी कर रहे हैं, जैसे अभी तो लेटेस्ट में आप लोगों को पता ही है कि Army में, एयरफोर्स, नेवी में अग्निवीर के नाम से वैकेंसियाँ चार साल के लिए निकाली हुई हैं। तो दोस्तों देश सेवा देश सेवा ही होती है, चाहे वो चार साल की हो चाहे दो दिन की हो। तो मैं यही कहूँगा कि जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं दिल से करें, मन से करें और अपने आप को फिट रखें। अपने आप को फिट रखोगे तभी तैयारी हो पाएगी, जब तक अपने आप को ही फिट नहीं रखोगे तो तैयारी किस चीज़ की। तो मैं यही बोलना चाहूँगा, मस्त रहें, खुश रहें और अपना मतलब फिजिकली तैयार रहें और अपनी प्रिपेयर मतलब एग्ज़ाम की तैयारी भी अच्छी तरीके से करें। और लास्ट में यही बोलना चाहूँगा, जो भी मेरे भाई बहन फोर्स की तैयारी करना चाहते हैं तो मेरा अपना एक खुद का Youtube Channel है CAPF Tech and Updates, तो वो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।
ठीक है दोस्तों, तो फाइनली जो है एक भैया मिले और पूरी बात हमारी हो चुकी है। तो मेरा प्रयास कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, thank you, जय हिंद।
जीएस बोले तो govind sir. अब कामयाबी दूर नहीं, क्योंकि यहाँ सिलेक्शन एक जुनून है।